om shanti. 2 January 2024। प्रातः मुरली। om shanti. बाप दादा मधुबन। आज की मुरली का सार है, मीठे बच्चे देही अभिमानी बनो तो विकल्प समाप्त हो जाएंगे। किसी भी बात से डर नहीं लगेगा, तुम फिक्र से फारिग हो जाएंगे। बच्चे देही अभिमानी बनो तो विकल्प समाप्त हो जाएंगे, किसी भी बात से डर नहीं लगेगा, तुम फिक्र से फारिग हो जाएंगे। आज की मुरली का प्रश्न है, नए झाड़ की वृद्धि किस तरह से होती है और क्यों? नए झाड़ की वृद्धि किस तरह से होती है और क्यों? बाबा ने उत्तर दिया, नए झाड़ की वृद्धि बहुत धीरे धीरे और जू मिसल होती है। बाबा कहते, नए झाड़ की वृद्धि बहुत धीरे धीरे और जू मिसल होती है। जैसे ड्रामा जू मिसल चल रहा है, ऐसे ड्रामा अनुसार यह झाड़ भी धीरे धीरे वृद्धि को पाता है, क्योंकि इसमें माया का मुकाबला भी बहुत करना पड़ता है। बच्चों को देही अभिमानी बनने में मेहनत लगती है। देही अभिमानी बने तो बहुत खुशी रहे। बाबा कहते, देही अभिमानी बने तो बहुत खुशी रहे। सर्विस में भी वृद्धि हो, सर्विस में भी वृद्धि हो। बाप और वर्षे की याद रहे तो बेड़ा पार हो जाए। बाप और वर्षे की याद रहे तो बेड़ा पार हो जाए। अच्छा, माता पिता बाप दादा का मीठे मीठे सिखी लदे बच्चों प्रति याद प्यार और गुड मॉर्निंग। रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते। हम रूहानी बच्चों की रूहानी बाप दादा को नमस्ते नमस्ते। Diamond morning, good morning Baba, good morning. शुक्रिया बाबा, शुक्रिया। धारणा के लिए मुख्य सार नंबर वन पॉइंट, निर्माणता का गुण धारण करना है।
निर्माणता का गुण धारण करना है, जरा भी अहंकार में नहीं आना है, जरा भी अहंकार में नहीं आना है। ऐसा महावीर बनना है जो माया हिला ना सके। ऐसा महावीर बनना है जो माया हिला ना सके। सेकंड पॉइंट, सभी को मन मना भव का वशीकरण मंत्र सुनाना है। सभी को मन मना भव का वशीकरण मंत्र सुनाना है। बहुत प्यार और धीरज से सबको ज्ञान की बातें सुनानी है। बहुत प्यार और धीरज से सबको ज्ञान की बातें सुनानी है। बाप का पैगाम सब धर्म वालों को देना है। बाप का पैगाम सब धर्म वालों को देना है। आज की मुरली का वरदान है, कर्म और संबंध दोनों में स्वार्थ भाव से मुक्त रहने वाले बाप समान कर्मातीत भव। कर्म और संबंध दोनों में स्वार्थ भाव से मुक्त रहने वाले बाप समान कर्मातीत भव। विश्लेषण है, आप बच्चों की सेवा है सबको मुक्त बनाने की। आप बच्चों की सेवा है सबको मुक्त बनाने की, तो औरों को मुक्त बनाते स्वयं को बंधन में बांध नहीं देना। जब हद के मेरे मेरे से मुक्त होंगे तब अव्यक्त स्थिति का अनुभव कर सकेंगे। जो बच्चे लौकिक और अलौकिक कर्म और संबंध दोनों में स्वार्थ भाव से मुक्त हैं, वही बाप समान कर्मातीत स्थिति का अनुभव कर सकते हैं। तो चेक करो कहाँ तक कर्मों के बंधन से न्यारे बने हैं। व्यर्थ स्वभाव संस्कार के वश होने से मुक्त बने हैं। कभी कोई पिछला संस्कार स्वभाव वशीभूत तो नहीं बनाता है। बाबा कहते, चेक करो कहाँ तक कर्मों के बंधन से न्यारे बने हैं। व्यर्थ स्वभाव संस्कार के वश होने से मुक्त बने हैं। कभी कोई पिछला संस्कार स्वभाव वशीभूत तो नहीं बनाता है। आज की मुरली का स्लोगन है, समान और संपूर्ण बनना है तो स्नेह के सागर में समा जाओ। समान और संपूर्ण बनना है तो स्नेह के सागर में समा जाओ। om shanti.